आप सभी जानते हैं कि डिफेंस को ये पावर है कि वो चाहे तो अपने एम्प्लॉय के अकाउंट से एज ए maintenance डिडक्ट करके वाइफ के अकाउंट में अमाउंट ट्रांसफर कर सकता है। नॉर्मली आप सभी जानते हैं कि वाइफ अगर डायरेक्ट डिफेंस डिपार्टमेंट, जिसमें कि आर्मी, नेवी और एयरफोर्स आते हैं, अगर एप्लीकेशन लगाती है तो डिपार्टमेंट वहाँ से अपनी मर्जी से खुद ही, मतलब कोर्ट की परमिशन की जरूरत नहीं है, कोर्ट के ऑर्डर की जरूरत नहीं है, खुद ही जज बन करके maintenance ग्रांट करके और सोल्जर के अकाउंट से वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है। लेकिन आज की जो ये judgement है वो डिक्लाइन करती है उन एक्ट को, उन सेक्शन को जो कि कहते हैं और उनको पावर देते हैं कि आप maintenance को डिडक्ट करके हस्बैंड से और वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफर कीजिए। और साथ में अगर किसी फौजी भाई का maintenance पहले से बंधा हुआ है और वाइफ के अकाउंट में जा रहा है तो उसको भी कैसे रोका जाए, इस judgement को कैसे यूज किया जाए, कहां पर एप्लीकेशन लगानी है, कहां पर क्या रेट लगानी है और इसके अलावा और क्या काम करना है, उस सब के बारे में बात करेंगे। आज के बाद से कोई भी डिफेंस डिपार्टमेंट, चाहे वो आर्मी हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, चाहकर भी किसी भी सोल्जर का maintenance बांध नहीं पाएगा। इस judgement का सही तरीके से यूज कीजिए और अपने maintenance को खत्म करवाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Dheeraj Kumar, आपका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में। आप सभी जानते हैं कि section 90 सब क्लोज आई और 91 army act और इसके अलावा rule 191 ये पावर देते हैं डिपार्टमेंट को कि अगर उनके पास वाइफ कोई एप्लीकेशन लगाती है, ये कहती है कि मुझे maintenance चाहिए, तो वे खुद ही वहां से maintenance ग्रांट कर देते हैं। maintenance भी 33% तक ग्रांट हो जाता है वाइफ और बच्चों का मिलाकर के। लेकिन ये जो judgement है उसको डिक्लाइन करनी, हालांकि पहली judgement नहीं है, इससे पहले भी judgement आई थी, लेकिन नॉर्मली होता क्या कि लोगों को पता ही नहीं होता कोई ऐसी judgement भी है। और सबसे बड़ी बात है कि अगर judgement आ गई तो उसका यूज कैसे करना है। आप डिपार्टमेंट के पास जाते हैं तो वो उसको भी मना कर देते हैं। तो आज सारे पॉइंटों को बात करेंगे। सबसे पहले judgement के बारे में बात करेंगे, judgement क्या कहती है, फिर उन बाकी पॉइंटों पर आएंगे। Judgement है ये 31 जुलाई 2018 की, major Amit Kumar Mishra versus Union of India. Judgement जिसने दी है वो arms force tribunal regional bench Chandigarh. Judgement के लिए मैं आपको फैक्ट बताता हूं। होता क्या है कि एटीन, एट फरवरी 2016 को डिपार्टमेंट ऑर्डर पास करता है। ऑर्डर पास करता है, ये जो मेजर अमित कुमार मिश्रा है, इनकी वाइफ एप्लीकेशन लगाती है कि मुझे और मेरी बेटी को maintenance चाहिए। डिपार्टमेंट क्या करता है, उनको maintenance ग्रांट कर देता है। उसके खिलाफ ये ऊपर ट्रिब्यूनल में आ जाते हैं कि भाई मेरा maintenance क्यों ग्रांट किया गया। maintenance ग्रांट करने की पावर है कोर्ट को। इससे पहले हमारे कोर्ट केस चले हुए थे, हालांकि अब नहीं है, लेकिन maintenance ग्रांट कैसे किया आपने। और इसी के बारे में फिर ये judgement आगे चलती है, सारे फैक्ट रखे जाते हैं, अपनी बातें रखते हैं। अच्छा, judgement के बारे में आपको बता देता हूं, टोटल judgement में 27 पेजेस है और पैराग्राफ की बात करें तो 41 पैराग्राफ है इसके अंदर। Judgement का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, कमेंट पिन भी किया हुआ है, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री में डाउनलोड कीजिए, कोई चार्जेस नहीं है।
दोस्तों judgement में सारे फैक्ट लिखे जाते हैं, वे अपने बारे में बताते हैं। हुआ है कि उससे पहले भी वाइफ के साथ उनका केस चला था, वाइफ ने एप्लीकेशन लगाई थी कोर्ट के अंदर, बाद में उसको विड्रॉ कर लिया था। इसके बाद से दोबारा वे कोर्ट में आती है। इससे पहले वे कमाती भी थी, बाद में कहती भी मेरे पास कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, ना मेरे पास कोई कमाने का साधन है, ये अपनी अपनी बेटी का दे maintenance, और डिपार्टमेंट maintenance बांध भी देता है। इसके अंदर कई judgement का जिक्र भी आता है, Vivekananda Mandal versus Union of India. इसके अलावा और भी बहुत सारी judgement का जिक्र आता है। इसके अलावा सेक्शन 125 maintenance के लिए जो स्पेशल बना हुआ है उसको भी इसके अंदर डिफाइन किया हुआ है और बहुत अच्छी तरह से पूरा का पूरा सेक्शन डिफाइन किया हुआ है पैरा नंबर 20 में। देखिए एक बात और भी आती है, जो लॉ है, लॉ कहता है सेक्शन 125 सब क्लोज 4 और 5 सीआरपीसी कि वाइफ अगर अपनी मर्जी से अलग रहती है या वाइफ का चाल चलन सही नहीं है या दोनों ने डिसाइड किया हस्बैंड वाइफ ने कि हम अलग रहेंगे, तो ऐसे में wife maintenance नहीं ले सकती। अब ऐसे में किसी सोल्जर के पास अगर ये भाई एविडेंस है कि उसकी वाइफ का चाल चलन सही नहीं है, तो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 125 सब क्लोज 4 सीआरपीसी उसको maintenance देने की जरूरत नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ डिपार्टमेंट क्या करता है, खुद ही जज बनकर के maintenance बांध देता है, उस चीज को कंसिडर ही नहीं करता। लेकिन यहाँ ये judgement इस सेक्शन को भी डिफाइन करती है और साथ में ये भी कहती है कि इसकी जो बातें हैं वो इसके अंदर आपको माननी है, इस लॉ को भी मानना है। सेक्स, इसका जो पारा नंबर 22 है वो section 90 और section 90 sub clause I, 91 sub clause I और 193 रूल की बात करता है। इसके बाद नेक्स्ट पैरा है वो 90, वो 191 रूल की भी बात करता है। इसके अलावा डिपार्टमेंट कहता है कि अगर आपके पास कोई चीज़ ऐसी आती भी है तो उसके लिए देखिए लीगल वेडेड वाइफ है या नहीं है, भाई बच्चे उनके अपने हैं, साथ में वाइफ कमाती है नहीं कमाती, उससे एफिडेविट लीजिए। सेक्शन जो सेक्शन 125 सब क्लोज 4 सीआरपीसी है उसके जो फैक्ट्स हैं उसको कंसिडर कीजिए, इन सब चीज़ों को कंसिडर कीजिए। ये सब बातें जानने के बाद फिर आगे बढ़ते हैं। आगे सेक्शन, हम्म, हाँ पैरा नंबर 30 है, इसके अंदर भी ऐसे ही चीज़ों को डिफाइन किया हुआ। फिर आता है मेन पैरा नंबर 31, उसके अंदर एक judgement का जिक्र किया हुआ है, Ravinder Singh versus Union of India and others. ये 17 अप्रैल 2012 की judgement है और ये कहती है कि भाई अगर आपके पास कोई भी ऐसी एप्लीकेशन आती है जिसमें maintenance की बात होती है, लेकिन उसके अलावा अगर कोर्ट में भी कोई केस चल रहा है तो आप उस एप्लीकेशन को डिसाइड नहीं करेंगे, वहां पर कोर्ट अपना डिसीजन देगा। मतलब कि जुडिशियल जो सिस्टम है, जुडिशरी ऑर्डर है, जो लीगल ऑर्डर है, जो लीगल judgement है, उसकी पावर ज़्यादा है। आप डिपार्टमेंट कोर्ट से बड़े नहीं हैं। ये पैरा नंबर 31 बहुत ज़्यादा मेन है सेक्शन, सॉरी मेन पैरा है, आपको इसी पैराग्राफ को पढ़वाना है। ये साफ स्पष्ट क्रिस्टल क्लियर कहता है कि भाई पहले भी ये एक judgement थी जिसके अंदर जो मैंने जिक्र किया अभी पढ़ा था, 2012 की, उसके अकॉर्डिंग क्रिस्टल क्लियर कहा हुआ है कि भी कोर्ट के ऑर्डर के आगे आपका ऑर्डर कुछ नहीं है। अगर maintenance की बात आती है, अगर ऑलरेडी पहले से कोर्ट में कोई मैटर पेंडिंग है तो वे डिसाइड करेंगे, ना कि आप डिसाइड करेंगे। जुडिशियल ऑर्डर से बड़ा कुछ नहीं है, क्योंकि वे सिविल कोर्ट है और वो तरीके से इस चीज़ को डिसाइड करेगी। तो इस पैराग्राफ की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, उसको देखिएगा। इसके अलावा एक दो judgement का और भी जिक्र किया हुआ है, उनको भी आप देख सकते हैं इसके अंदर। इसके बाद नेक्स्ट पैराग्राफ नंबर 34 आता है, उसमें जो डिपार्टमेंट का ऑर्डर है उसका जिक्र किया हुआ है। डिपार्टमेंट को भी पार्टी बनाया हुआ है, उनके ऑफिसर को भी पार्टी बनाया हुआ है। इसको बताया हुआ है कि भी कैसे 22% वाइफ का है, 5.5% उनकी बेटी का है, टोटल मिला के 27.5% ये ऑर्डर पास करके maintenance बांधा हुआ है। इसके बाद फिर पैराग्राफ नंबर 35, 36 आ जाते हैं 41 तक, उसमें कुछ judgement का हवाला दे करके क्रिस्टल क्लियर कहा हुआ है और साथ में जो डिपार्टमेंट ने ये अमाउंट डिटेक्ट करके वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया था उसको क्वेश किया जाता है, डिक्लाइन किया जाता है, ख़त्म किया जाता है और साथ में ये ऑर्डर पास किया जाता है कि भी अब अगर कोई भी किसी प्रकार का आपके पास ऐसा मैटर आता है, उसमें अगर कोर्ट प्रोसीडिंग चल रही है तो कोर्ट ही डिसाइड करेगी, डिपार्टमेंट डिसाइड नहीं करेगा। आप सभी जानते हैं कि supreme court ने भी IT act के सेक्शन 66 ए को ख़त्म कर दिया। इसके अलावा 397 आईपीसी को भी ख़त्म कर दिया। इसी प्रकार से ट्रिब्यूनल ने भी अपने हिसाब से एक अपनी judgement दे करके डिपार्टमेंट का जो section 90 सब क्लोज आई 91 उसको एक हिसाब से डिक्लाइन किया है, ख़त्म किया है कि भी अगर कोई maintenance की बात आती है तो डिपार्टमेंट नहीं, कोर्ट उस maintenance को बांधेगा। हालांकि इस judgement के आने के बावजूद भी अभी डिपार्टमेंट के पास एक और चीज़ आई हुई है, मतलब कि डिपार्टमेंट ने जारी किया हुआ है कि अगर वाइफ ट्वेल्थ क्लास पास है, मतलब अभी इनका एक नया सर्कुलर आया हुआ है, तो उसको कितना maintenance मिलना चाहिए, 1 से 10% तक। अगर वाइफ ग्रेजुएट है और पहले से उसने काम किया हुआ तो उसको कुछ नहीं मिलेगा। पहले से अगर काम नहीं किया है और वाइफ ग्रेजुएट है तो उसको 1 से 10% तक मिलेगा। इसके अलावा अगर पोस्ट ग्रेजुएट है तो उसके लिए अलग से बनाया हुआ है। अगर कोई वाइफ मतलब पढ़ी लिखी नहीं है बट ट्वेल्थ से कम है तो उसको कितना maintenance मिलेगा, इन सब चीज़ों को सर्कुलर जारी किया हुआ, मतलब judgement आने के बावजूद भी। लेकिन ये इस सर्कुलर को भी judgement डिक्लाइन करती है। बेशक आप कितने भी निकाल लीजिए, आप इस judgement को यूज़ कीजिए। अब बात करते हैं कि अगर ऑलरेडी किसी का maintenance पहले से बंधा हुआ है, डिपार्टमेंट ने बांधा हुआ है, तो क्या करना चाहिए, या वाइफ ने कोई एप्लीकेशन लगाई है maintenance बनने के लिए, अगर ऐसा कुछ भी आपके साथ होता है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर वाइफ ने कोई एप्लीकेशन लगाई है तो आप इस judgement की कॉपी लगा करके उसका जवाब दीजिए कि भी मेरी वाइफ के साथ मेरा ऑलरेडी डिस्प्यूट चल रहा है और उसको उसने कोर्ट में केस डाला हुआ है। अगर कोई कोर्ट में केस नहीं है तो आपका डिस्प्यूट हो जाता है नॉर्मली, तो आप भी कोर्ट में सेक्शन 9 या फिर सेक्शन 13 में अपना डिवोर्स के लिए या फिर वाइफ को लाने के लिए आरसीआर का केस डाल सकते हैं। तो ऑलरेडी केस तो हो ही जाता है।
आपको उसका जिक्र करना है, साथ में कहना है कि भाई judgement के अकॉर्डिंग आपकी कोई पावर नहीं कि आप मेरा maintenance बांधें। अगर ऑलरेडी पहले से maintenance बन रहा है तो आपको क्या करना है, इस judgement का जिक्र करके, क्योंकि अगर किसी का maintenance बंधेगा तो आपस में केस भी चलेगा, आपको judgement का जिक्र करके डिपार्टमेंट को कहना है कि मेरा maintenance जो आपने बांधा उसको ख़त्म कीजिए, ये राइट कोर्ट का है। और इसके बाद इसकी सर्टिफाइड कॉपी लेकर के या इसकी रिसीविंग लेकर के सीधा इस ट्रिब्यूनल में आइए, चंडीगढ़ ट्रिब्यूनल में, कंटेम्प्ट कोर्ट की प्रोसीडिंग स्टार्ट कीजिए, या आप जिस भी स्टेट में हैं वहाँ की हाई कोर्ट के पास जा करके और वहाँ पर भी रिट फाइल कर सकते हैं कि भी ये गलत डिपार्टमेंट ने मेरे साथ किया हुआ है, ये maintenance नहीं बनना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके आसपास भी बहुत सारे लोग हैं, कि जैसे कि आप लोग रहते हैं, भाई आर्मी में हो या चाहे एयरफोर्स हो या नेवी हो, आप एक परिवार की तरह रहते हैं। ध्यान से सुनिएगा, आपके आसपास जितने भी लोग हैं जिनके केस चल रहे हैं उन सबको इकट्ठा कीजिए, ग्रुप बनाइए। डिपार्टमेंट के पास एकदम से एक साथ एप्लीकेशन जानी चाहिए, दस बीस तीस पचास सौ इकट्ठी एप्लीकेशन डालिए। ऐसे ही जहां भी आप लोग रहते हैं वहां हाई कोर्ट में रिट फाइल कीजिए, तो इकट्ठी रिट फाइल कीजिए एक साथ, मतलब बीस तीस पचास सौ रिट एक साथ जानी चाहिए, क्योंकि बातें तो सब सेम ही है। नॉर्मली अगर आप एक इंसान कोई केस फाइल करता है तो उसका ज़्यादा खर्चा लगता है, लेकिन अगर बहुत सारे लोग मिलकर के केस फाइल करेंगे तो आपको सस्ता ही पड़ेगा, वकील साहब को भी आसानी होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्रेशर पड़ेगा कोर्ट के ऊपर भी कि भी इतनी रिट आई है, सेम चीज़ के लिए आई है, सेम डिमांड है कि maintenance डिपार्टमेंट क्यों बांधे, भाई डिपार्टमेंट क्यों बांध रहा है, डिपार्टमेंट सैलरी किस लिए देता है, भाई काम कौन करता है, काम तो आप लोग करते हैं, आपको फैक्ट भी ही रखने हैं। भाई नॉर्मली लॉ ये है कि वाइफ का स्टैंडर्ड हस्बैंड के अकॉर्डिंग होना चाहिए। साथ में एक लॉ ये भी चलता है, जो कंसेप्ट चलता है, अभी भी supreme court की judgement है कि भाई वाइफ का भी कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूशन होता है हस्बैंड की इनकम में, उसके घर चलाने में। सपोज कीजिए आपको अगर पहले से ही जॉब मिली हुई है, तो अगर पहले से शादी से पहले आपको जॉब मिली हुई है तो उसमें वाइफ का क्या है कंट्रीब्यूशन, कुछ भी नहीं है, आपके पेरेंट्स का है। और अगर शादी होते ही वाइफ कुछ दिन रह करके चली जाती है और केस करती है तो उसने क्या आपके लिए कंट्रीब्यूशन कर दिया, कुछ भी नहीं किया। आप अगर बॉर्डर पर खड़े हैं तो वहां पर आपकी वाइफ खाना बनाकर नहीं भेजती है, आपको खुद खाना बनाना पड़ता है। आपको जो सैलरी मिल रही है आपकी अपनी मेहनत की मिल रही है, आपको सिविल जॉब नहीं कर रहे हैं कि घर से सुबह जाते हैं शाम को वापस आ जाते हैं, आपको दूसरी जगह रहना पड़ता है, आपका रहना सहना खाना पीना सब आपको खुद देखना पड़ता है। वाइफ की तो कहीं जरूरत ही नहीं आती है। अगर बच्चों की बात करें तो उसके लिए नॉर्मली अगर उसके लिए कोर्ट है, कोर्ट इसके लिए maintenance बांधेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे कई judgement ऐसी भी है, भाई आपको हॉस्पिटल चाहिए तो सरकारी हॉस्पिटल से इलाज करवाइए फ्री में। अगर स्कूल की बात करें बच्चों को तो सरकारी स्कूल भी खुले, वहां जाकर भी इलाज, वहां जाकर भी पढ़ाई की जा सकती है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आपके लिए हर चीज़ प्रकार की फैसिलिटी सरकार ने की हुई है। तो दोस्तों इस judgement का सही प्रकार से यूज कीजिए, और इसको लगा करके अपना maintenance कहीं भी बंदा उसको ख़त्म करवाइए। कोर्ट की पावर है। साथ में judgement में लास्ट में कहा भी हुआ कि हम किसी फैक्ट पे नहीं जा रहे ताकि कल कोई इससे असर ना पड़े, और इस बात का भी जिक्र किया हुआ है कि कोर्ट में एविडेंसेस होते हैं, गवाहियाँ होती हैं, वहाँ सही तरीके से डिसाइड होता है। ऐसे में डिपार्टमेंट अगर ऐसे maintenance ग्रांट करेगा तो वो अनजस्टिस हो जाएगा। तो उस चीज़ को, उस लाइन को भी आपको यूज करना है। दोस्तों, आप बॉर्डर पर खड़े हैं, आप देश का ध्यान रखिए, आपके ध्यान के लिए हाँ हम हैं। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।